नमस्कार, Vindhya टाइम्स में बहुत स्वागत है आपका और आपके साथ मैं हूं विवेक। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। बात करते हैं पहली खबर की। Madhya Pradesh में पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण मामले में सुप्रीम कोर्ट में अब सुनवाई नहीं होगी। कोर्ट ने बुधवार को Madhya Pradesh सरकार को आदेश दिया है कि स्थानीय निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण के लिए ट्रिपल टेस्ट नियम का पालन करना जरूरी होगा। कोर्ट ने कहा कि चूंकि अध्यादेश खत्म हो गया है और चुनाव रद्द हो चुके हैं, इसलिए इस संदर्भ में दाखिल की गई तमाम याचिकाएं अपने आप प्रभावहीन हो हो चुकी हैं। आपको बता दें कि सरकार इससे पहले ट्रिपल टेस्ट की तैयारी शुरू कर चुकी है, बस अब डाटा एक्साई होना बाकी है। इसके बाद प्रदेश में ओबीसी वोटरों को लेकर तस्वीर साफ हो जाएगी। सरकार इस डाटा के आधार पर स्थानीय चुनाव में आरक्षण का भी निर्धारण करेगी। इसके लिए कमलनाथ ने भी कल ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि ओबीसी वर्ग को हर हाल में हमारी सरकार द्वारा बढ़ाए गए आरक्षण का लाभ मिलेगा और पंचायत चुनाव बिना ओबीसी आरक्षण के नहीं होंगे। बात कर लेते हैं दूसरी बड़ी खबर की। तो Madhya Pradesh में 24 घंटों के दौरान दो बार मौसम बदलने के आसार हैं। अगले 24 घंटे में दिन और रात के तापमान में 2 से 3 डिग्री बढ़ने के आसार बताए जा रहे हैं। पाकिस्तान से आने वाली ठंडी हवा 21 जनवरी से सक्रिय हो जाएंगी। इससे शुक्रवार को प्रदेश में कई इलाकों में बारिश और ओले गिर सकते हैं। 24 जनवरी से पहले कड़ाके की ठंड पड़ सकती है। पाँच दिन तक शीतलहर चलने के आसार बताए जा रहे हैं। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो कहा जा रहा है कि 21 और 22 जनवरी को भोपाल, उज्जैन, ग्वालियर, चंबल, सागर और रीवा के साथ शहडोल संभाग में कहीं-कहीं हल्की बारिश और ओले गिर सकते हैं। 23 जनवरी को भी कहीं-कहीं हाल हल्की बारिश हो सकती है। यह बारिश का अंतिम दौर भी कहा जा सकता है, क्योंकि 21 जनवरी को एक सिस्टम बनेगा। उत्तरी बांग्लादेश और चक्रवर्ती गतिविधियां सक्रिय होंगी। ईरान के ऊपर से हवाएं एक तरफ से आएंगी, जिससे अब 21 जनवरी से एक और सिस्टम सक्रिय होने की संभावना बनी हुई है, जिससे कई इलाकों में बारिश की संभावना प्रदेश में बताई जा रही है। आपको बता दें कि प्रदेश में बुधवार को दिन में सबसे ज़्यादा ठंड भिंड, ग्वालियर, शिवपुरी, छतरपुर, रीवा और टीकमगढ़ टीकमगढ़ में रही। यहाँ तापमान सामान्य से 10 डिग्री सेल्सियस तक नीचे चला गया था। बहुत बहुत धन्यवाद।